यूपीटीयू का बच्चों रजिस्ट्रेशन चल रहा है, चॉइस फिलिंग होगी आपकी 17 जुलाई से। तो बच्चों का डिमांड आया कि सर आप रिव्यूज करना शुरू करें, तो बच्चे डिमांड करें हम लोग फुलफिल ना करें, तो एक नई सीरीज हम लोग बच्चों चला रहे हैं जिसमें कि आपको हर कॉलेज का एक मिनी रिव्यू देखने को मिलेगा, जिसमें हम सब कुछ डिस्कस कर देंगे। उस छोटे से वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अबाउट इट्स प्लेसमेंट्स, कि उस कॉलेज में प्लेसमेंट्स कैसी जाती हैं, एंड उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कॉलेज के बारे में कि वहां पे फीस स्ट्रक्चर, कितनी फीस हमारी खर्च होने वाली है, एंड उसके बाद हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि वहां पे कितनी कट ऑफ जाती है। आपको मैं बताऊंगा जो भी ब्रांचेस हैं, अच्छी ब्रांच जो बेस्ट ब्रांच है, टॉप ब्रांच, उसके बाद एक कोई मिडिल ब्रांच जो बिल्कुल लास्ट ब्रांच है, एफ डब्ल्यू सीट्स के बारे में, तो ये सारा कट ऑफ भी डिस्कस करेंगे। हॉस्टल में क्या है क्या नहीं, हॉस्टल फैसिलिटीज है कि नहीं वो बताऊंगा, स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज क्या है, यानी कि ये सब कुछ बच्चों डिस्कस होने वाला है इस एक वीडियो के अंदर, इंफ्रास्ट्रक्चर सब कुछ होगा। तो ये सारा सीरीज हम लोग चला रहे हैं, जिसमें कि पहला कॉलेज आपको पता है iet lucknow रहने वाला है। तो इस कॉलेज के बारे में ये सारा कुछ डिस्कस होगा, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना। बट हाँ, इस वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से जाकर के, क्योंकि इसी तरीके की सीरीज आपके लिए आ रही है, तो जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जिससे कि नोटिफिकेशन ऑन रखोगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो आते ही आप लोग देख लोगे, जल्दी सब्सक्राइब कर लो। अब हम बढ़ते हैं आगे। iet lucknow जो कि सबसे बेस्ट है और गवर्नमेंट कॉलेज है, इसका पूरा नाम institute of engineering and technology Lucknow रहने वाला है। इसकी एरिया की बात करें तो काफी बड़ा कैंपस है, एक हंड्रेड एकर्स का कैंपस आपको देखने को मिलेगा, जो कि काफी बड़ा होता है, ठीक है, क्योंकि ज्यादातर आपको दूसरे कॉलेजेस छोटे मोटे हैं, बट ये काफी बड़ा कॉलेज है। इसकी एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो 1984 में एस्टेब्लिश हुआ था, तो काफी पुराना कॉलेज भी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कोई नया कॉलेज है ऐसा कुछ, तो ये इसलिए बेस्ट माना जाता है, सबसे पुराना कॉलेज है। ऑब्वियसली ये गवर्नमेंट कॉलेज रहने वाला है। कैंपस देखोगे तो काफी बढ़िया कैंपस है, बट हाँ कुछ कुछ चीजें मेंटेनेंस की जरूरत होती है, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज होता है तो उसमें थोड़ा लेट होता है, ठीक है। ये बस एक थोड़ा सा इशू होता है, लेकिन हाँ वैसे आपको पूरा बढ़िया सा इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। आगे बढ़े तो आता है प्लेसमेंट्स। तो देखो प्लेसमेंट्स की बात करें तो यहाँ हाईएस्ट पैकेज जो 2023 में गया है वो 49 एलपीए का गया है, ठीक है। तो काफी बढ़िया प्लेसमेंट है, काफी ज्यादा हाईएस्ट पैकेज बढ़िया गया है 49 एलपीए। तो हाईएस्ट पैकेज से ना ही इन्फ्लुएंस होना है, क्योंकि बच्चे सोचते हैं मेरे को भी इतनी की लग जाएगी, तो ऐसा नहीं होता बच्चों, इतने की नहीं लगती। तो हाईएस्ट पैकेज से इन्फ्लुएंस भी नहीं होना है, बट हाँ एक ही अपॉर्चुनिटी देता है। हाईएस्ट पैकेज देख करके हमें लगता है कि हम ये अपॉर्चुनिटी दे रहा है 49 एलपीए की, यानी कि अगर मैं ढंग से करता हूँ तो क्या एक दो बच्चों में मैं भी आ जाऊँ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हाईएस्ट पैकेज कितना गया है, जिससे अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है। बट आपको ज्यादातर एवरेज पैकेज ही देखना चाहिए, क्योंकि ज्यादातर बच्चों की एवरेज ही लगती है, ठीक है। यहाँ पे जो है 1.2 करोड़ का भी गया है प्लेसमेंट, ठीक है, लेकिन वो ऑफ कैंपस था। ऑन कैंपस का मतलब क्या होता है कि कॉलेज वालों ने प्लेसमेंट के लिए बुलाई कंपनी, उन्होंने दिया इतने का, वरना ऑफ कैंपस क्या होता है कि वो कहीं बाहर जाके अप्लाई किया, वहां मिल गया उसी कॉलेज के बच्चों को, तो वो ऑफ कैंपस कहते हैं, ठीक है। यहाँ के एवरेज पैकेज की बात करें, यानी कि ज्यादातर बच्चों को क्या मिलेगी, तो 8.2 एलपीए के आसपास मिल जाएगा, 8 लाख के आसपास यहाँ पे एवरेज प्लेसमेंट मिल जाता है। बाकी बिल्कुल लोअर ब्रांचेस सब लोगे तो फिर 4-5 लाख की, 6 लाख की प्लेसमेंट लगती है, बट अच्छी ब्रांचेस ले लेते हो, सी एस सी, ई सी ये सब लेते हो अच्छी ब्रांचेस, तो फिर जाकर के आपको बढ़िया लगने वाली है। देखो बच्चों अभी तो हमने कुछ डेटा का डिस्कशन किया, अभी और भी डेटा का डिस्कशन होगा, बट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या है कि अभी रजिस्ट्रेशन होने के बाद चॉइस फिलिंग होनी है और चॉइस फिलिंग आपको काफी बढ़िया से करनी होगी। अगर इस चॉइस फिलिंग में एक गलती हो गई ना तो यहाँ पे 700 से ज्यादा कॉलेजेस है, एक गलत कॉलेज मिल जाता है तो पूरे चार साल बर्बाद हो जाएंगे और जो आपके पेरेंट्स की जो मेहनत की कमाई होगी वो एक गलत कॉलेज में जाकर के आपका चला जाएगा। ठीक है, दो साल पूरी आपने मेहनत की है, इस जेई की तैयारी की है, आपकी जो भी रैंक आई है, चाहे आठ लाख, दस लाख, बारह लाख, जितनी भी रैंक आई है, चाहे अच्छी रैंक आई है एक लाख पचास हजार, जो भी रैंक आई है, उस रैंक पे आपको बढ़िया से बढ़िया कॉलेज मिलना चाहिए। नहीं मिलता है बाद में बच्चे बहुत ज्यादा परेशान होते हैं क्योंकि जिस कॉलेज में जाते हैं वहां पे भी ताने सुनने को मिलते हैं। बच्चे बताते हैं, जो आपके फ्रेंड्स बनेंगे वो बोलेंगे तुझे तो बढ़िया मिल सकता था, इस कॉलेज में क्या कर रहा है, तब और ज्यादा रिग्रेटमेंट, क्योंकि अच्छे कॉलेज में नहीं गए, प्लेसमेंट बढ़िया नहीं लगी, तो इन सब चक्कर से आप लोग पूरा परेशान हो जाते हो। तो अगर आप चाहते हो कि आपकी जो रैंक बनी है उस रैंक पे बेस्ट से best college and best branch मिल जाए इस पूरे यूपी के अंदर, तो you can join our counselling support. हमारे दो काउंसलिंग्स हैं, एक है ऑनलाइन काउंसलिंग और एक है ऑफलाइन काउंसलिंग। पहले मैं ऑनलाइन काउंसलिंग के बता देता हूं क्योंकि ऑनलाइन काउंसलिंग भी हमारी सबसे बेस्ट है पूरे ऑल ओवर इंडिया में जितने भी काउंसलर्स हैं, क्योंकि दूसरे काउंसलर्स क्या करते हैं, एक बार तो काउंसलिंग आपसे खरीदवा ली, उसके बाद जाकर के ना ही रिप्लाई करेंगे, ना ही आपको कुछ भी, कमेंट पूरा भरा रहता है उनका, उसी से सर्विस आपको पता चल जाती है। लेकिन यहाँ बेस्ट सर्विस मिलती है, TRI-PATH ACADEMY is the best counselling for every, जितने भी काउंसलिंग है ऑल ओवर इंडिया में, यूपीटीयू में तो सबसे बेस्ट है ही, ठीक है, हमारा सब में ही बेस्ट होता है, इसलिए आप Counselling Support एनरोल कर सकते हो। इसके फीचर्स मैं आपको बता देता हूं। जैसे ही आप लोग ज्वाइन करते हो, ज्वाइन करते ही आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करवाया जाता है, ठीक है, जिसमें कि हर एक अपडेट आपको पता चलता रहेगा कि जिससे कोई भी चीज मिस ना हो जाए। एक चीज मिस हो जाए उसके बाद क्या होता है कि आपका एडमिशन कैंसिल हो गया, एक चीज मिस कर दिया आपने, कभी फीस नहीं भरी आपने, फ्रीज नहीं किया, फ्लोट नहीं किया, काफी सारी चीजें होती हैं, वो सब पता चलता रहेगा। साथ ही साथ जाकर के आपको एक कॉल सपोर्ट दिया जाता है। जैसे ही ज्वाइन करते हो एक कॉल आ जाता है और कॉल पे आपके सारे डाउट्स क्लियर करके एक पर्सनल मेंटर भी अलॉट कर देते हैं कि अभी से लेकर के जब तक आप कॉलेज पहुंच नहीं जाते, पहले दिन नहीं पहुंच जाते, तब तक आपका पूरा साथ वो दे रहे होंगे, जो भी डाउट्स होंगे सारा कुछ क्लियर कर रहे होंगे। इसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, that is your choice filling. 700 से ज्यादा कॉलेजेस हैं, उन कॉलेजेस के अंदर 5 से 10 ब्रांचेस होती हैं, इतनी ज्यादा चॉइसेस, हजार से ज्यादा चॉइस फिलिंग में आपको भरना पड़ेगा। इतनी सारी चॉइसेस में से आपको कैसे पता है कि कौन सा बढ़िया है, किसे भरना चाहिए, किस कॉलेज को ऊपर रखना चाहिए, किसको नीचे, आपको नहीं पता है। बट हमारे पास एक्सपीरियंस है कि आपको बेस्ट से बेस्ट कैसे फिल कराना है, तो आपको पर्सनलाइज चॉइस फिलिंग आपकी रैंक के हिसाब से, आपकी कैटेगरी के हिसाब से करवाई जाएगी इस काउंसलिंग के अंदर। इसके बाद आता है जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड, स्कॉलरशिप के रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं सब कुछ आप लोग क्लियर कर सकते हो। इसके बाद बच्चों आप पूछोगे कि इसकी फीस कितनी है। अभी के लिए बहुत अफोर्डेबल फीस की गई है, ठीक है। काउंसलर्स आपसे 2000 3000 भी ले रहे होंगे, ठीक है, इससे कम वाले भी होंगे, लेकिन जो प्रीमियम फैसिलिटी हम देते हैं कोई भी नहीं देगा। इसकी फीस ओनली अभी के लिए ट्रिपल नाइन है। कितना? ट्रिपल नाइन है बस 100 बच्चों के लिए। ऑलरेडी हमारे पास 50 बच्चे हो भी चुके हैं, बस 50 बच्चों की सीट्स बस बची हुई होंगी, तो वो जैसी हो जाएंगे तो इसकी 1000 से फीस 1500 फीस हो जाने वाली है। इसलिए जो भी बच्चा ये वीडियो देख रहा है जल्दी से जाकर ये Counselling Support में इनरोल कर रहे हैं, वरना बाद में पछताएगा कि सेम फैसिलिटी ज्यादा महंगे में मिल रही है, ठीक है। तो ये तो मैंने आपको ऑनलाइन का बताया। अब मैं बच्चों आपको बताता हूं ऑफलाइन काउंसलिंग के बारे में। जो भी बच्चे दिल्ली एनसीआर विजिट कर सकते हैं उन बच्चों को मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ऑफलाइन आ जाओ, ठीक है। दिल्ली एनसीआर के अंदर दिल्ली मेट्रो में बैठोगे, Noida electronic city last metro होता है, वहां से पैदल चल करके हमारे ऑफिस पे आ जाओगे। ऑफिस पे आने के लिए सबसे पहले लिंक में आपको देखने को मिलेगा कि स्लॉट बुक करने का, ठीक है। जो बच्चे आएंगे वही बस बच्चे स्लॉट बुक करेंगे, जो नहीं आ सकते वो आप ऑनलाइन जल्दी से ज्वाइन कर लो, कुछ भी ध्यान से सोचो वोचो मत, जल्दी से ऑनलाइन ज्वाइन कर लेना। जो ऑफिस पे आ रहे हैं स्लॉट बुक कर लो। स्लॉट बुक करने के बाद आपका क्या होगा कि आपको एक कॉल आ जाएगा, बता दिया जाएगा किस दिन आपको आना है, उस दिन आप ऑफिस पे आ जाओगे। ऑफिस पे आने के बाद हमारे से बातचीत आपकी हो जाएगी काउंसलर से, वहां पे आके फिजिकली इंटरेक्शन होगा, सामने सामने बैठ के जो भी चीजें सारा कुछ क्लियर होगा। उसके बाद जाकर के आपकी जो भी चीजें आप हमारे साथ अगर एनरोल हो जाते हो, एनरोल होने के बाद आपकी जो भी चॉइस फिलिंग है, ठीक है, वो सब कुछ हम वहां पे लैपटॉप से भरवाएंगे आपका, ठीक है। खुद से जो मेंटर्स है, पांच साल से ज्यादा का ऑफलाइन के जो मेंटर्स हैं वो पूरा आपका चॉइस फिलिंग कराएंगे। साथ ही साथ रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी कंप्लीट कराएंगे, डॉक्यूमेंट सब में कुछ दिक्कत आ रही है डॉक्यूमेंट अपलोड अपलोड करना है, वो सब कुछ वही करके देंगे। स्कॉलरशिप के ऊपर, लोन के ऊपर, जितनी भी चीजें है ना सब कुछ वही करेंगे, आपको कुछ भी टेंशन नहीं लेनी है, सब कुछ वो करके देंगे। यानी कि एक बार आप ज्वाइन हो जाते हो ऑफलाइन आकर के, कुछ नहीं देखना है, कोई नोटिफिकेशन आ रही है नहीं आ रही है, कुछ नहीं देखना है, वो सारा कुछ आपका हम ही देखेंगे। तो इतनी सारी चीज हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आप सोचोगे कि इसकी फीस कितनी है। तो देखो बच्चों, इसकी फीस एक्चुअल में है ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हजार रुपए इसकी फीस है। बट बट इसको ध्यान से सुनो, बीस हजार में लगभग हम चार से पांच काउंसलिंग बच्चों को कराते हैं या उससे ज्यादा भी करना चाहता है तो। कौन कौन सी काउंसलिंग, जैसे कि अभी यूपीटीयू तो करोगे ही, साथ में एचबीटीयू है, ट्रिपल एमयूटी है, इन सब की भी काउंसलिंग है, ठीक है। ये सब करोगे, तीन काउंसलिंग ये हो गई। इसके अलावा बात करें तो दिल्ली के अंदर काफी बढ़िया काउंसलिंग होती है आईपी यूनिवर्सिटी, जितने भी यूपी कॉलेज है उनसे सबसे बेटर आपको आईपीयू के अंदर देखने को मिलेंगे। आईपीयू हो गया, इसके अलावा जैक दिल्ली के कॉलेजेस होते हैं, ठीक है, जो कि आपको दिल्ली में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा सी सैब की काउंसलिंग हो गई, मतलब चार ही काउंसलिंग है, ठीक है। चार काउंसलिंग पर काउंसलिंग कितना पड़ा, बस पांच पांच हजार रुपए, और आप ऑनलाइन में कितना, हजार से पंद्रह सौ रुपए एक काउंसलिंग का दोगे। तो सोचो ना कि आपको कितनी बढ़िया फैसिलिटी भी ऑफलाइन में मिल रही है। बाकी कुछ बच्चे ऐसे हैं कि नहीं सर मुझे तो एक दो काउंसलिंग ही कराना है, जैसे यूपीटीयू, एचबीटीयू, ट्रिपल एमयूटी, यही सब बस कराना है ऑफलाइन में। तो बच्चों आप लोग स्लॉट बुक कर लो, ऑफिस पे आ जाओ, काफी ज्यादा डिस्काउंट कर देते हैं अगर बस दो ही काउंसलिंग करवानी। अब आ जाते हैं हॉस्टल एंड मेस। तो यहाँ टोटल बारह हॉस्टल्स देखने को मिलेंगे, आठ है बॉयज के हॉस्टल और चार है गर्ल्स के हॉस्टल, ठीक है। तो हॉस्टल्स यहाँ पे हैं, फोर सीटर रूम है यहाँ हॉस्टल्स में, यानी कि एक रूम में चार चार लोग रहेंगे, राइट। इसके अलावा सारी बेसिक फैसिलिटीज हॉस्टल्स के अंदर देखने को मिल जाती है, बेड, चेयर, टेबल, अलमीरा, जो भी बेसिक फैसिलिटीज होती है, पानी वानी पीने, इन सब में कोई दिक्कत नहीं है। आपको टोटल खाने पीने में चार मील्स देखने को मिल जाएंगी और मेस फूड बढ़िया रहता है, ठीक है। ऑब्वियसली बात है कि आपको घर का खाना तो कहीं भी अच्छा नहीं मिलेगा, क्योंकि घर का खाना वो तब पता चलता है कि जब आप बाहर जाओगे, वहां रोज खाओगे ना, पता चलेगा घर का खाना बढ़िया था। इसके बाद बात करते हैं स्पोर्ट्स की। तो बेसिक स्पोर्ट्स में सारी बेसिक फैसिलिटीज मिलती हैं, बैडमिंटन, फुटबॉल, क्योंकि काफी बड़ा ग्राउंड भी है, ठीक है, रनिंग ट्रैक्स, क्रिकेट ग्राउंड, ठीक है, वॉलीबॉल का कोर्ट, बास्केटबॉल, टाइक्वांडो, सारी तरह की इंडोर स्पोर्ट्स भी देखने को मिल जाती है, तो कोई दिक्कत नहीं है स्पोर्ट्स में।
अब आ जाते हैं बच्चों कट ऑफ का डिस्कशन करते हैं, ठीक है। यूपीटीयू के राउंड फोर की कट ऑफ है। बाकी यहाँ पे क्या होता है कि जो गवर्नमेंट कॉलेजेस होते हैं उनमें स्लाइडिंग राउंड भी होता है, इंटरनल स्लाइडिंग राउंड, उसमें काफी ज्यादा ज्यादा रैंक पे मिल जाता है, बच्चों को नॉलेज ही नहीं होती है बिल्कुल। इसलिए मैंने बोला काउंसलिंग सपोर्ट में एनरोल करोगे तो वो सारा कुछ हम ही करेंगे, हम ही बताएंगे। इसके बाद स्पॉट राउंड सब भी होता है। तो अब आ जाते हैं, ये सारी ब्रांचेस की बात करते हैं। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग आपको जनरल वाले बच्चों को फोर्टी थाउजेंड तक, ओबीसी वाले बच्चों को फिफ्टी थाउजेंड तक और एससी वाले बच्चों को one lakh thirty one thousand तक। बाकी देखो यहाँ सीएससी की सेल्फ फाइनेंस वाली सीट भी एक है जिसमें कि फीस थोड़ी ज्यादा है, पंद्रह बीस हजार रुपए फीस एक्स्ट्रा है, बट हाँ वहां पे आपको पचपन हजार, fifty four, fifty five thousand general category में मिल जाता है, ठीक है। बाकी आपको चाहिए कि इस कॉलेज का बस only cut off, cut off जितनी ब्रांच है सब कुछ, जैसे कि हम लोग सीरीज चला रहे हैं, ठीक है, बस कट ऑफ, कट ऑफ का चाहिए तो आप लोग कमेंट करो, वो भी वीडियो आपके लिए आएगी। जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फोर्टी सेवन थाउजेंड तक जनरल वाले बच्चों को, OBC sixty one thousand and EWS fifty thousand, SC one lakh fifty one thousand. EC branch की बात करें तो sixty five thousand for the general, OBC seventy two thousand, EWS sixty six thousand and SC two lakh thirteen thousand. बाकी आप लोग chemical engineering one lakh twenty eight thousand general वाले बच्चों को, OBC one lakh sixty nine thousand, EWS one lakh thirty four thousand, SC three lakh eighty eight and ST six lakh ninety five thousand. बाकी एफ डब्ल्यू सीट्स यहाँ पे देख लो, ठीक है। एफ डब्ल्यू सीट्स जो आपको मिलेगी फी वेवर वाली सीट इकतीस हजार पांच सौ तक मिलेगा सीएससी ब्रांच, सीएससी की सेल्फ फाइनेंस चौंतीस हजार रैंक तक, ईसी सिक्सटी टू थाउजेंड तक, जहां पे आपकी पूरी ट्यूशन फीस माफ हो जाएगी कॉलेज की। इसके अलावा ऑल इंडिया वाले बच्चे जो कि अदर स्टेट के बच्चे हैं, ठीक है, जिनके पास आपका डोमिसाइल भी नहीं है, ठीक है, और साथ ही साथ आपका यूपी से आपने क्लास ट्वेल्व भी पास नहीं की, तो वो ऑल इंडिया कैंडिडेट्स में आते हैं। सीएससी ब्रांच उनको ट्वेंटी नाइन थाउजेंड तक and CSC artificial intelligence forty one thousand तक, ईसी सिक्सटी थाउजेंड, केमिकल one lakh eight thousand तक मिल जाता है। बाकी फीस की बात करें तो यहाँ पे आपको काफी कम फीस लगती है, लगभग साढ़े तीन लाख की फीस है यहाँ पे आपको टोटल चार साल का। और अगर आप सीएससी सेल्फ फाइनेंस या सीएससी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो सब ब्रांच लेते हो तो चार लाख, थोड़ी सी फीस ज्यादा लगेगी। बाकी हॉस्टल का खर्चा लगभग दो ढाई लाख के आसपास है। टोटल खर्च मान के चलो कि छह लाख के आसपास आपका टोटल खर्चा बैठने वाला है इस कॉलेज में। I hope so बच्चों आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, फिर भी कुछ बच रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जा सकते हो। और हाँ, ध्यान से काउंसलिंग सपोर्ट में इनरोल कर लेना। बाकी अगर ऑफलाइन ऑफिस पे आना चाहते हो तो 99 का जल्दी से Slot Book करो ऑफिस पे आने के लिए। और हाँ, ऑफिस पे नहीं आ सकते तो जल्दी से ऑनलाइन तो ज्वाइन कर ही लेना, इसको भूलना भी मत, ठीक है, जल्दी से ज्वाइन कर लो। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।